नमस्कार, स्वागत है आप सभी का MB NEWS 27 में। रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड ने एग्जाम की तारीखों की घोषणा कर दी है। अगर पिछले रिकॉर्ड को देखें तो आरआरबी एग्जाम से 4 दिन पहले एडमिट कार्ड जारी करता है। आरआरबी एनटीपीसी के एग्जाम 18 दिसंबर से शुरू होने वाले हैं। मतलब आरआरबी एनटीपीसी के एडमिट कार्ड 14 दिसंबर को जारी किए जा सकते हैं। इसके अलावा आइसोलेटेड एवं मिनिस्ट्रियल कैटेगरी के एग्जाम 15 दिसंबर से शुरू होंगे, तो इनके एडमिट कार्ड 11 दिसंबर को जारी किए जा सकते हैं। इस बार रेलवे में 1.4 लाख कैंडिडेट्स की भर्ती होनी है। रेलवे बोर्ड उम्मीदवारों के लिए यात्रा की दूरी और समय को कम करने की योजना बना रहा है, ताकि वे अपने राज्य के भीतर परीक्षा केंद्र आवंटित कर सके। उम्मीदवारों के लिए विशेष ट्रेन चलाने की भी योजना है। सीबीटी 2 में वहीं प्रवेश कर पाएगा जो सीबीटी 1 में पास होगा। कुल वैकेंसी के 20 गुना उम्मीदवारों को सीबीटी 2 में प्रवेश दिया जाएगा। स्किल टेस्ट उसी उम्मीदवार का होगा जो सीबीटी 2 में पास होगा। स्किल टेस्ट के लिए कुल वैकेंसी के 8 गुना उम्मीदवारों को बुलाया जाएगा। दोनों सीबीटी परीक्षा में नेगेटिव मार्किंग होगी। प्रत्येक गलत उत्तर के लिए एक तिहाई अंक काटा जाएगा।